दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, haryana के चुनाव समाप्त हो गए। 8 अक्टूबर को रिजल्ट भी आ गए। आपने 8 अक्टूबर को रिजल्ट भी देखे और उससे पहले जो अखबारों में, चैनलों पर आपको 8 तारीख को शाम को जो सोशल मीडिया पर, सभी न्यूज़ चैनल पर जो दिखाया जा रहा था, उसमें congress को भारी बहु भारी बढ़त दिखाई जा रही थी। हम भी इसी उसमें थे कि जैसा माहौल हमें दिख रहा था, हम फील्ड में भी जा रहे थे और जो अकेले हम नहीं कि भाई Desh Rojana ऐसा सोच रहा था, बल्कि सारे देश का सारा मीडिया, समाचार पत्र जो एग्जिट पोल में आया था, वही सबकी राय दिख रही थी कि इस बार 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी के बाद भाजपा सत्ता से बाहर हो रही है, भाजपा जा रही है और congress आ रही है। दोस्तों, हम इस बात को नहीं निकार नकारते कि हमने जो स्टोरियां की, हमको भी ऐसा ही लग रहा था कि इस बार congress बढ़त पर है और हम भी एग्जिट पोलों से सहमति व्यक्त कर रहे थे। हम इससे इनकार नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों, जब रिजल्ट आए तो नज़ारा कुछ और ही दिखा और भाजपा सत्ता में तीसरी बार लौट आई। इससे देश का सारा मीडिया आश्चर्यचकित रह गया। वो इसलिए कि निजी बातचीत में भाजपा नेता भी यह स्वीकार कर रहे थे कि हाँ, इस बार हमारी राह कठिन है और शायद congress सत्ता में लौट रही है।
अब नतीजे जो थे वो तो आ गए सामने। अब congress विचलित है, इंडिया गठबंधन विचलित है, सब एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं और ईवीएम पर भी उंगलियां उठ रही हैं। congress के नेता जो चुनाव आयुक्त थे उनसे मिले हैं, उनके सामने अपनी बात रखी है कि जिस तरीके से दो घंटे बीच में चुनाव परिणामों को रोक के रखा गया और बहुत सारी ईवीएम इक्यानवे परसेंट तक, नब्बे परसेंट से ज़्यादा या निन्यानवे परसेंट तक फुल थी, बैटरी फुल थी। तो इसका मतलब जो congress नेता हैं ये लगा रहे हैं कि भाई वो नहीं लाई गई थी, नहीं तो वरना सारे सारे दिन में तो कुछ बैटरी घटती। तो उनकी आशंका से हम इनकार नहीं कर सकते। उंगलियां हमेशा ईवीएम पर उठती रही हैं, वो सच भी हो सकती हैं और निराधार भी हो सकती हैं। लेकिन दोस्तों, इस सब के बावजूद जब ये दो दिन से जो इस पर चर्चा हो रही है कि भाजपा कैसे सत्ता में लौट आई, तो आज मैं दो दिन के बाद आपके सामने हूं और ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि congress आखिर हरियाणा में हारी तो क्यों हारी। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो विपक्षी दल या congress आरोप लगा रहे हैं उनमें सच्चाई नहीं हो सकती, उनमें भी सच्चाई हो सकती है, उनकी भी जांच होनी चाहिए। और मैं तो निजी तौर पर यह चाहता हूं कि जो वोटिंग मशीन में से जब वो पर्ची निकलती है, जब तक उनकी गिनती नहीं होगी, इस तरह इस इन भ्रांतियों का पर चर्चा होती रहेगी और आरोप लगते रहेंगे। चुनाव आयोग को इन पर्चियों के गिनने की व्यवस्था कर देनी चाहिए, जिससे कि ईवीएम पर उठने वाली उंगलियां हमेशा के लिए बंद हो जाएं। तो ये तो हमारा मुद्दा है, लेकिन अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं वो हकीकत जो अब मुझे नजर आ रही है या दिखाई दे रही है कि जो शोर शराबा congress के हक में चल रहा था या कुछ समुदाय या जाट समुदाय बहुत वोकल था या congress बहुत वोकल थे, लंबे लंबे भाषण दे रहे थे, कि हम जीत रहे हैं, सत्ता में आ रहे हैं, मुख्यमंत्री बनने की तैयारियां शुरू हो गई थी। और आप सब जानते हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा और शैलजा को जेड प्लस सिक्योरिटी भी दे दी गई थी कि इन दोनों में से कोई haryana का सीएम बनने जा रहा है। तो उस लिहाज से देखें तो शासन प्रशासन के पास भी ये सूचना थी कि congress बनने जा रही है, लेकिन बीच में जो दो घंटे का हुआ और जो उंगली उठी तो कुछ शक तो हमें भी होता है। लेकिन बहरहाल जो हम एक नतीजे पे जो पहुंचे हैं वो ऐसा लगता है वो सही हो भी सकता है और गलत भी हो सकता है कि congress वोकल बहुत ज़्यादा थी, शोर शराबा बहुत हो रहा था, शायद ये ज़मीनी स्तर पर उतनी मेहनत नहीं कर रहे थे और छत्तीस बिरादरी में नहीं पहुंच रहे थे, जबकि भाजपा शायद जमीनी स्तर पर काम कर रही थी। और तीसरी बार यह भी बात सामने आ रही है कि भाजपा ने तीसरी बार भी किसी हद तक जाट वर्सेस अदर्स मुद्दे को जनता के बीच में फैलाने में कामयाबी हासिल की और शायद यही वजह है कि जाटों से अलग या दलितों से अलग या मुसलमानों से अलग फिर गोलबंदी congress के या जाटों के खिलाफ हो गई एक तरीके से। लेकिन आखिरी सच ये भी नहीं है। आखिरी सच तो ये है कि जाटों ने भी पूरी तरीके से congress का साथ नहीं दिया, दलितों ने भी पूरी तरीके से congress का साथ नहीं दिया। और ये मैं कोई हवा हवाई बात नहीं कर रहा हूं, जो मीडिया में आंकड़े हमारे पास आए हैं उन आंकड़ों के आधार पर तो ऐसा लग रहा है कि congress हवा हवाई ज़्यादा थी और भाजपा जमीनी स्तर पर काम कर रही थी। लेकिन जो मैं आंकड़े बताने जा रहा हूं उससे पहले मैं एक बार फिर कह देना चाहता हूं कि भाजपा के नेताओं को भी ये आम भाजपा नेताओं को भी या उनके समर्थकों को भी ये भरोसा नहीं था कि congress तीसरी बार भाज मतलब सत्ता में लौटेगी। और मेरी खुद कई ने, भाजपा नेताओं से बात हुई थी। लेकिन अपनी बात कहने से पहले मैं एक बात और, सीएम सैनी का जो बयान था वो शंका पैदा करने वाला निश्चित रूप से है कि उन्होंने अपने बयान में कहा था कि हमने सारे प्रबंध कर लिए हैं और 8 तारीख को जब रिजल्ट निकलेंगे, सारी व्यवस्था हो गई है, भाजपा जीतेगी और हम तीसरी बार सत्ता में लौटेंगे। सारी व्यवस्था हो गई है, सारे प्रबंध हो गए हैं। नायब सिंह सैनी का ये बयान बिल्कुल शक पैदा करता है। अब ये सवाल तो congress उनसे पूछ रही कि भाई किस आधार पर हमने कौन से प्रबंध की बात की थी, तो बात आके वहीं ईवीएम पर ही रुकती है या शासन प्रशासन पर रुकती है, या 2 घंटे जो डिले हुए रिजल्ट बीच में 9 बजे के बाद, उसी 2 घंटे के बाद एकदम खेला हो गया। कहाँ तो 60-70 तक कांग्रेसी मतलब congress के वोटें मिल रही थी, उसके उम्मीदवार जीत रहे थे 60-65 एवरेज बताया जा रहा था इतना। लेकिन 2 घंटे में क्या खेला हुआ, सीएम सैनी के बयान के क्या माने हैं, वो अब अलग मुद्दा है, उस पर जांच हो सकती है। लेकिन दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि किस समुदाय ने किसको कितने प्रतिशत वोट दिए, ये जो आंकड़े निकल कर आए हैं ये भी चौंकाने वाले हैं। और जैसा कि मैं कह रहा हूं, ये माना जा रहा था कि थोक के भाव जाट और जाटव या दलित और मुस्लिम congress के साथ हैं, लेकिन दोस्तों आंकड़ों में ऐसा है नहीं। और इन आंकड़ों को जब आप सुनेंगे तो आप भी चौंक जाएंगे। वो मैं आपको बता रहा हूं कि जो जाटव समुदाय, जाट समुदाय है, जाट समुदाय में से तिरपन प्रतिशत जाटों ने ही केवल उसको congress को वोट दिया और उनतीस प्रतिशत जाट भाजपा के साथ गए और चार प्रतिशत जाट इनेलो यानी अभय चौटाला के खाते में भी गए। तो इसका मतलब हुआ कि उनतीस प्रतिशत और छः पैंतीस प्रतिशत जाटों ने congress को, को वोट नहीं दिए। इसी तरीके से ब्राह्मण ने, ब्राह्मणों ने इकतीस प्रतिशत ब्राह्मणों ने congress को वोट दिए और भाजपा के खाते में इक्यावन प्रतिशत जाट गए, जबकि बसपा इनेलो के खाते में दो प्रतिशत ब्राह्मण गए। मैं इसको फिर रिपीट कर दूँ, इकतीस प्रतिशत ब्राह्मणों ने congress को वोट दिया, इक्यावन प्रतिशत भाजपा को दिया और दो प्रतिशत भाजपा इनेलो को दिया। एक और चौंकाने वाला सच आया सामने कि पंजाबियों ने तो कमाल ही कर दिया। पंजाबी खत्रियों ने congress को केवल आठ परसेंट ने वोट दिया और भाजपा के खाते में गए अड़सठ प्रतिशत, चार प्रतिशत बसपा इनेलो के भी खाते में गए। जब अड़सठ प्रतिशत पंजाबी भाजपा के खाते में गए तो congress कैसे जीतती? इसके अलावा अन्य उच्च जाति हम सबको इकट्ठा कर लेते हैं तो congress के खाते में सिर्फ 22 प्रतिशत आए, यानी उच्च जातियों ने 22 प्रतिशत ने congress को वोट डाले, तो भाजपा को थोक के भाव उनसठ प्रतिशत उच्च जातियों ने वोट डाले, चार प्रतिशत बसपा इनेलो की झोली में भी गए। यानी उनसठ और चार, तिरसठ प्रतिशत उच्च जातियों ने भाजपा को ही अपना वोट दिया। गुजर समुदाय चौवालीस प्रतिशत गुजरों ने congress को वोट दिया, छत्तीस प्रतिशत गुजरों ने भाजपा को वोट दिया और पांच परसेंट बसपा और इनेलो को दिया। यादव समुदाय में से 25 प्रतिशत यादवों ने congress को वोट दिया और बासठ प्रतिशत यादव समाज ने भाजपा को वोट दिया और दो प्रतिशत ने बसपा इनेलो को वोट दिया। ओबीसी, अन्य ओबीसी, ओबीसी सिर्फ बत्तीस प्रतिशत congress के साथ आए और सैंतालीस प्रतिशत भाजपा के साथ गए, सात प्रतिशत बसपा और इनेलो के भी साथ गए। यानी congress को सिर्फ बत्तीस प्रतिशत मिले और भाजपा को सैंतालीस और सात बसपा और इनेलो को, तो ये बन जाते हैं आपके चौवन प्रतिशत।
ओबीसी congress के खिलाफ गए। जाटव, दल, haryana में भी जाटव एक बड़ी संख्या है दलितों में। तो जाटव का जो ये मानकर चला जा रहा था कि वो थोक के भाव congress के साथ जाएंगे और लोकसभा चुनावों में अड़सठ प्रतिशत दलित congress के साथ गए थे। लेकिन दोस्तों, जो भी कारण रहे हों, जाटव समाज ने पचास प्रतिशत जाटव समाज ने ही congress को वोट दिया, पैंतीस प्रतिशत जाटव समाज ने, दल, जाटव दलित समाज ने भाजपा को वोट डाले और सात प्रतिशत बसपा इनेलो को भी गए, छह प्रतिशत। तो जो लोग ये सोच रहे थे कि बड़ी तादाद में दलित जो है मायावती के कारण या बसपा के कारण आ, बसपा इनेलो गठबंधन में चले जाएंगे, ऐसा दरअसल हुआ नहीं। अन्य जाटव से अलावा जो haryana में अन्य दलित जातियां हैं वो congress के साथ कम गईं, यानी मात्र तैंतीस प्रतिशत तैंतीस प्रतिशत ही अन्य दलित जातियां congress के साथ गईं, जबकि छियालीस प्रतिशत दलित छियालीस प्रतिशत दलितों ने भाजपा को वोट डाला और दस प्रतिशत बसपा इनेलो गठबंधन को वोट डाला। तो इसका मतलब है कि छियालीस दस छप्पन प्रतिशत जाटव जाटवों के अलावा छप्पन प्रतिशत ने congress का साथ नहीं दिया। अब आ जाते हैं आगे मुसलमान। दोस्तों, मुसलमानों का आंकड़ा भी चौंकाने वाला है। मुसलमानों ने भी सिर्फ उनसठ प्रतिशत मतदाताओं ने congress को वोट डाला है। हालांकि मेवात में जिन सीटों पर तीन पर खड़े हुए थे उनमें congress जीती है और उसमें मुसलमानों का बहुत बड़ा योगदान है, लेकिन केवल उनसठ प्रतिशत haryana के मुसलमानों ने ही congress को वोट डाला, सात प्रतिशत भाजपा के खाते में भी गए, यानी सात प्रतिशत मुस्लिम ने भाजपा को भी वोट डाला और तीन प्रतिशत इनेलो बसपा गठबंधन के साथ गए। अब आखिरी सिख समुदाय, देखिए, सिख समुदाय भी का बड़ा हिस्सा किसानों से जुड़ा हुआ, किसानी, खेती किसानी करते हैं। जाटों का भी बड़ा हिस्सा किसानी खेती का है। लेकिन दोस्तों, जो हम मान रहे थे कि किसान, जाट और खेती बाड़ी करने वाले सब congress के साथ आएँगे, तो ना तो जाट आए, जाट तिरपन परसेंट congress के साथ आए, लेकिन सिख जो है, सिख समुदाय भी कुल सैंतालीस प्रतिशत congress के साथ आया, यानी सैंतालीस प्रतिशत ने ही congress का साथ दिया, congress को वोट डाले, और 21 प्रतिशत ने भाजपा को भी वोट डाले, और 17 परसेंट जो सिख वोट थे वो बसपा इनेलो के खाते में गए। तो दोस्तों, कहने का मेरा मतलब यह है कि जो जमीनी हकीकत है वो अलग अलग दिखी, अलग रही, और जिसे देश का media, social media, TV channel कोई नहीं भांप पाया, और एग्जिट पोल का तो बुरा हाल हुआ इस बार। लोकसभा चुनावों में एग्जिट पोल अब की बार 400 पार, और इस बार congress को 60, पैंसठ, 70 तक दे रहे थे, और congress 37 सीट पर अटक गई, और भाजपा का कमल तीसरी बार हरियाणा में खिल गया। तो जो मैंने जो आंकड़े दिए, ये आंकड़े तो सही हैं, तो इनके आधार पर भाजपा तीसरी बार सत्ता में लौटी है। अब congress मंथन करती रहे कि भाई उसमें गुटबाजी थी, या आ, कुछ लोग ये मानकर चल रहे थे कि हरियाणा में congress का मतलब सिर्फ हुड्डा परिवार है या हुड्डा ही congress है, congress ही हुड्डा है। तो कुछ ये भी संदेश गया कि जाटों, मतलब एक जाट का मुख्यमंत्री बनना तय है, और जाट जो डोमिनेट करते हैं तो वे उस शासन प्रशासन में पूरी तरह छा जाते हैं और नौकरियां भी उनको मिलती हैं, और हर जगह चाहे पुलिस हो चाहे कहीं भी हो, आमतौर पर ऐसा माना जाता है या मानते हैं कि नौकरियां भी जाटों को ज़्यादा मिलती हैं। हर पुलिस थाने में सारे जाट बड़ी तादाद में होते हैं या अन्य मुख्य पदों पर जाट ज़्यादा दिखाई देते हैं। तो ये भाजपा ये मैसेज भी अन्य जातियों को देने में इस बार भी सफल रही, यानी जाट वर्सेस नॉन जाट भी करने में भाजपा शायद सफल रही और यही इसका, यही उसका मूल मंत्र है चुनाव जीतने का। जब वो यूपी में लड़ती है तो जाटव और यादव वर्सेस अदर्स सारी दलित और पिछड़ी जातियों को लामबंद कर लेती है। और हरियाणा में जाट वर्सेस अदर्स को लामबंद कर लेती है। लेकिन हकीकत तो ये है कि जाटों ने भी और जाटवों ने भी और दलितों ने भी बड़ी तादाद में भाजपा को वोट डाला। इस पर हम अलग से चर्चा करेंगे कि ऐसा क्यों हुआ। हमने आंशिक रूप से तो बता दिया, लेकिन इस पर हम और वीडियो बनाएंगे कि जिस पर गहनता से हम विचार विमर्श करेंगे कि congress इसलिए हारी और भाजपा इसलिए जीती। लेकिन जो मैंने जमीनी हकीकत बताई है, अब तो वही निकल कर आई है। देश का सारा मीडिया गलत दिशा में जा रहा था, उस मीडिया में हम भी शामिल हैं। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का मुद्दा कि congress हरियाणा में क्यों हारी और भाजपा तीसरी बार सत्ता में कैसे आ गई। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं फिर कल एक नए मुद्दे के साथ। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।